हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं GDS खबर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिवाली बोनस को लेकर जो एक बड़ी खबर निकल के आ रही है उसके बारे में। दोस्तों, अभी आपको एक आर्टिकल दिखाया जा रहा है। तो आर्टिकल का शीर्षक आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, दिवाली बोनस रेलवे का बड़ा ऐलान, कर्मचारियों को मिलेगा 78 दिन के वेतन के बराबर बोनस। दोस्तों, क्या है पूरी खबर, इससे जुड़ी पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। दोस्तों, इस वीडियो को आपको कंप्लीट पूरा जरूर से देखना है। दोस्तों, ज़्यादा देरी ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। भारतीय रेल अपने कर्मचारियों को दिवाली के मौके पर बड़ा तोहफा देने वाली है। बता दें कि शनिवार को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने रेलवे कर्मचारियों को बोनस देने की घोषणा की है। एक आधिकारिक बयान के मुताबिक रेलवे अपने कर्मचारियों को 78 दिनों के वेतन के बराबर बोनस दिया जाएगा। केंद्रीय मंत्रिमंडल के इस फैसले से करीब 11.27 लाख रेलवे कर्मचारियों को फायदा होगा। हालांकि यह बोनस आरपीएफ, आरपीएसएफ कर्मियों को नहीं दिया जाएगा। बता दें कि बोनस का भुगतान दशहरा और दिवाली पूजा की छुट्टियों से पहले किया जाएगा। बोनस से मिलना प्रोत्साहित आधिकारिक बयान के मुताबिक उत्पादन से जुड़ा बोनस PLB से रेलवे कर्मचारियों को प्रोत्साहन मिलेगा। साथ ही बोनस के भुगतान से आगामी त्योहारों के सीजन में अर्थव्यवस्था को भी मजबूती मिलेगी। रेल मंत्रालय ने रेलवे के कर्मचारियों की तारीफ करते हुए कहा है कि सभी ने कोरोना के समय गए लॉकडाउन के दौरान भी बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दिया है। साथ ही भोजन, उर्वरक, कोयला और अन्य वस्तुओं जैसे आवश्यक वस्तुओं का निर्बाध संचालन सुनिश्चित किया है। आपको बता दें कि रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी ने भी एक ट्वीट के जरिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को बोनस को मंजूर देने के लिए धन्यवाद दिया है। तो दोस्तों, यहाँ देख सकते हैं रेलवे कर्मचारियों के लिए दिवाली बोनस की घोषणा की जा चुकी है, जिसके order भी अतिशीघ्र जारी कर दिए जाएंगे। पर दोस्तों, यहाँ मैं बता दूँ जितने भी केंद्रीय कर्मचारी उनको भी दिवाली बोनस मिलने वाला है, जिसमें पोस्टल एम्प्लॉयज भी हो गए, यानी कि डाकघर में जितने भी लोग काम करते हैं उनके लिए दिवाली बोनस की घोषणा भी बहुत जल्द किए जाने वाली है। दोस्तों, उस पर भी जो भी अपडेट आता है उस पर भी हम आपको बहुत जल्द रिपोर्टिंग करके बताने वाले हैं। दोस्तों, अभी रेलवे कर्मचारियों के लिए बड़ी खबर निकल के आ रही है, उनके दिवाली बोनस की घोषणा की जा चुकी है। उन्हें 78 दिनों के जो दिवाली जो दिनों के वेतन के बराबर उनको बोनस का भुगतान किया जाएगा। दोस्तों, आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए GDS खबर यूट्यूब चैनल के साथ जुड़े रहें। धन्यवाद दोस्तों।